हाँ भी दोस्तों, एग्जाम्पल नंबर फिफ्टीन बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। मतलब अगर ये क्वेश्चन exam में आ ही सकता है, और मतलब ऐसा है यार ये क्वेश्चन कि होता नहीं है लड़कों से, लड़कों से या लड़कियों से। टेंथ class वाले मतलब मुश्किल से बीस परसेंट बच्चे कर पाते हैं इसे पहली बार में, लेकिन जब कोई ना करा देता है अच्छे से, समझेता है ना, समझा देता तो सारे कर लेंगे, फिर एक ए टू जेड बच्चे कर लेंगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ। लेकिन मुझे एक चीज़ बता दो बस छोटी सी, मुझे ये बताओ, जैसे मेरे पास लिखा हुआ है ए इक्वल टू बी, तो तुम्हें ये चीज़ पता होनी चाहिए, मैं अगर इस दोनों तरफ मल्टीप्लाई करूँगा दो से, यहाँ बी और यहाँ बी, तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। देखो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, ए इक्वल टू बी। या मैं डिवाइड कर दूं, जैसे सपोज करो ऊपर चार है और नीचे लिखा है आठ, मैं चाहता हूं मैं ऊपर वाले को भी दो से डिवाइड करूं, नीचे वाले को भी, ठीक है। इसे दो से डिवाइड करो, चार बटा दो, नीचे वाले को भी आठ से दो से डिवाइड करो, तो क्या हो जाएगा ये, ये क्या हो जाएगा, चार गुना दो और दो गुना आठ, दो से दो ख़त्म, वही बचा। मेरा कहने का मकसद ये था भाईजान कि अगर हम किसी को डिनोमिनेटर को और न्यूमरेटर को किसी भी चीज़ से डिवाइड करें या किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करें तो कोई दिक्कत नहीं, एक्सप्रेशन वही का वही रहेगा, ठीक है। ये वाली बात तो अपने दिमाग में घूस लो, ठूस लो इसे दिमाग में वो, ठीक है। तो मुझे क्या प्रूव करना, sine theta minus cos theta plus one divided by sine theta plus cos theta minus one equals to one upon sec theta minus tan theta. ये मुझे इसके बराबर दिखाना है, जैसे मैंने अभी पिछले एग्जाम्पल में दिखाया था। लेकिन इसने क्या रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, इसने कह दिया ना भैया तुझे छूट नहीं दे रहा मैं, मैं सिर्फ इतनी छूट दे रहा हूँ तुझे कि सेक स्क्वायर थीटा को वन नहीं, हमें ये वाले आइडेंटिटी का यूज़ करना है, sec square theta equal to one plus tan square theta, और कुछ फालतू की चीज़ यूज़ करनी ही नहीं है। ठीक है मेरे भाई, हम कर लेंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो। तो सबसे पहले इन क्वेश्चन में क्या करते हैं, एल एच एस उठाते हैं, एल एच एस, ठीक है। एल एच एस क्या है यहाँ पे, साइन थीटा पत्तरी यार प्लस लिख दिया, मिस्टेक होनी ज़रूर, मतलब गंदी आदत बचपन की, कटिंग ज़रूर करनी भाई। ये लो, ठीक है, sine theta plus cos theta minus one. मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके चलता हूँ और मैं राइट राइट हैंड साइड के बराबर दिखा देता हूँ, तो मेरा प्रूव हो जाता है, यानी कि मैं प्रूफ कर देता हूँ इस तरह से सवालों को, ठीक है। तो अब ये देखो, जब इसने कहा है कि हमें लाना है one upon sec theta minus tan theta, लेकिन यहाँ पे तो साइन थीटा कोस थीटा है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इन वाली टर्म्स को साइन थीटा कोस थीटा को इसमें बदलूँ। तो मेरे भाई ये बात बताओ मुझे, अगर मैं साइन थीटा को कोस थीटा से भाग दे दूँ, sine theta को मैंने कोस थीटा से भाग दी तो क्या बन जाएगा, टेन थीटा। ठीक, तो हमें इसका इस्तेमाल करना है, इसका फ़ायदा उठा लेना हम एकदम तुरंत। तो डिवाइड कर दो न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, कहाँ से, कोस थीटा से। तो हम कैसे करेंगे, साइन थीटा हर किसी के नीचे कोस थीटा आ जाएगा, sine theta minus cos theta plus one, इसको भी कहीं से डिवाइड करना है, कोस थीटा से, और एक बड़ा सा ये ये वाला। फिर नीचे वाला क्या है, sine theta plus cos theta minus one, इसको भी डिवाइड करना है हमें कोस थीटा से। ठीक है, अब डिवाइड जब करते हैं हम तो क्या करते हैं, साइन थीटा हर किसी के डिवाइड में जाएगा, cos theta minus cos theta divided by cos theta plus one divided by cos theta. कोई दिक्कत वाली बात है इच्छे नहीं। अब आते हैं नीचे, sine theta divided by cos theta, क्योंकि कोस थीटा तो सबके नीचे है, और cos theta divided by cos theta. ठीक है, खोल खोल के समझा रहा हूँ, अगर अब भी समझ में नहीं आया ना भाई तो फिर मैं, मेरे बस की नहीं है फिर। <laughs> फिर ठीक है ना, फिर तुम अगर नहीं समझ में आ रहा दोबारा वीडियो देख लो यार, थोड़ी स्लो करके देख लो, स्पीड कम है तो फास्ट कर लो। और अगर तुम्हें सारी वीडियो देखनी है ना मेरी सारे चैप्टर्स की, तो प्ले लिस्ट एक्सेस कर लिया करो ना यार, जहाँ पे चैनल का नाम लिखा वहाँ पे जाओ और प्ले लिस्ट में बढ़ जाओ सीधा, सारी वीडियो मिल जाएंगी तुम्हें, सब ऐसी पढ़ाई में एकदम मस्त तरीके से। ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। Sine theta upon cos theta को हम क्या कहते हैं, टाइन थीटा कहते हैं। कोस थीटा से कोस थीटा कट, बचा one, one upon cos theta होता है सेक थीटा, ध्यान से। ठीक है, अब नीचे वाली क्या चीज़ है, टेन थीटा, ये वाली क्या चीज़ है, वन, ये वाली क्या चीज़ है, सेक थीटा। अब देखो हमारे पास एक आइडेंटिटी है sec square theta equal to one minus tan square theta, तो इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, sec square theta minus tan square theta, tan को इधर ले आओ, इक्वल्स टू वन। ठीक है, इसे मतलब कैसे भी यूज़ कर सकता हूँ मैं। मुझे देखना है कि सेक थीटा और माइनस टेन स्क्वायर का स्क्वायर बना के देखना है, इस तरह से वन करके देखना है मुझे कैसे भी। तो इन्हें एक धोरे को लाओ, पास में को लाओ, tan theta plus sec theta, one को ऐसे लिख लो, बाद में लिख लो, इन्हें बड़ा धोरे धोरे को ले लो, पास पास को कर लो, तो tan theta minus sec theta plus one बाद में लिख दो। अब देखो अगर मुझे किसी चीज़ का स्क्वायर बनाना है मेरे दोस्तों, जैसे मेरे पास ये चीज़ है, और यार मैंने यहाँ क्यों लिख दिया, जैसे मेरे पास क्या चीज़ है, मेरे पास एक चीज़ है ए माइनस बी, ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि इसको मैं A square minus B square बना दूँ, तो मैं क्या कर दूंगा, मैं यहाँ ए प्लस बी से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इजी। ठीक है, या अगर मेरे पास ए प्लस बी है तो उसे मैं ए माइनस बी से मल्टीप्लाई करते ये कर दूंगा। तो मेरे पास क्या है, tan theta plus sec theta है, मुझे बनाना क्या है, tan square theta sec square theta. तो मैं कहाँ से मल्टीप्लाई करूँगा, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो tan theta minus sec theta. ये देखो tan theta minus sec theta तो ये रहा, और इसके भी नीचे भी ऊपर नीचे, जब ऊपर करोगे तो नीचे भी करनी पड़ेगी दोस्तों, अपनी मर्जी थोड़ी चल रही है कि कहीं भी कुछ भी डाल दिया तो ऊपर नीचे दोनों जगह करनी पड़ी। हाँ यहाँ पे क्या लिखना है, देखो यहाँ पे लिखना है तुम्हें dividing the numerator, dividing the numerator, blur तो नहीं लग रहा ना, and denominator by cos theta. ये लाइन तुम्हें पता कहाँ डालनी है, यहाँ पे डाल दियो ए यहाँ पे, इसके बाद यहाँ ये वाली लाइन डाल दियो, ठीक है, और मिस हो गई इसमें, ठीक है। और यहाँ पे क्या डालोगे कि multiplying by tan theta minus sec theta on numerator and denominator. Okay चलो इस सवाल को अब आगे बढ़ाते हैं, एक ही पेज पर करा दूं यार, इतना लंबा सवाल थोड़ी है, ठीक। तो अब ये देखो मेरे दोस्तों, ये चीज़ लिख लो बस, इसकी मल्टीप्लाई करो इसमें, इसमें, ठीक है, इसको सेपरेट कर लो वन से। तो पहले हम जब ऐसा हमारे पास कुछ चीज़ होती है, हमारे पास अगर कुछ एक चीज़ ऐसे है x plus one into x, तो x की मल्टीप्लाई करेंगे हम x में, तो फिर x के करेंगे वन में, तो ऐसे आंसर आता है, ठीक है। तो ऐसे हम इसकी, इस पूरे की multiply tan theta minus sec theta करेंगे इस वाले में, इसमें, ठीक है, लाइन मत खींचियो। तो tan theta minus sec theta और ये tan theta plus sec theta, तो क्या बनेगा, तो मेरे दोस्तों बनेगा tan square theta minus sec square theta. आगे बात भेजे मैं, फिर इसकी मल्टीप्लाई करो इससे माइनस वन से, minus tan theta minus sec theta. Okay चलो ठीक, यहाँ तक भी कुछ दिक्कत नहीं है। अब नीचे वाले की मल्टीप्लाई लो, tan theta minus sec theta की मल्टीप्लाई करो इससे, tan theta minus sec theta क्या हो जाएगा, tan theta minus sec theta का होल स्क्वायर। बिल्कुल सेम है ना ये तो, अगर किसी की सेम की मल्टीप्लाई करते हैं हम, जैसे मैं मल्टीप्लाई करूं a minus b into a minus b, तो ये क्या बन जाता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, बात समझ में आती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब बचा वन, अब वन से कर दो, plus Tan theta minus sec theta, ठीक है। ये देखो, ये चीज़ देखो, यहाँ से हमें क्या पता चला कि sec square theta minus tan square theta equal to one है। तो यहाँ से हम क्या चीज़ पता कर लेंगे कि अगर मैं टेन को टेन को पल्ले तरफ पहुँचा दूँ तो क्या हो जाएगा वन प्लस, अच्छा ये वही वाली, यहाँ से देखो अगर मैं वन को इधर ले आऊँ तो बन जाएगा माइनस वन, और सेक स्क्वायर को उधर ले जाऊँ तो क्या बन जाएगा tan square theta minus sec square theta. तो हमें क्या पता चला यहाँ से, इस आइडेंटिटी से हमें क्या पता चला कि जहाँ पे मैं tan square theta minus sec square theta दिखेगा ना मुझे, तो मैं उसकी जगह पे माइनस वन लिख दूंगा, ये रहा, तो इसकी जगह पे माइनस वन लिख दो, माइनस वन, ठीक है, अलग करो इसे सेपरेट, इसकी जगह माइनस वन लिख दिया, बचा क्या माइनस टेन थीटा, ओके, और माइनस का सेक थीटा, नीचे क्या बचा tan theta minus sec sec theta का होल स्क्वायर। तो इसे खोल दो, कैसे खोलोगे, खोलने की ज़रूरत है क्या? हाँ भाई, तो क्या करो नीचे वाले को ऐसे रहने दो अभी, ठीक है। नीचे वाला देखो यहाँ से लेके या इस वाले स्टेप से नीचे वाला चेंज मत करो, भाई दिख भी रहा है तुम्हें कुछ या ना, चलो दिख रहा है। ये देखो ये नीचे वाला मैंने मल्टीप्लाई कर दी थी ना, अभी मल्टीप्लाई मत करो, ये ऐसे का ऐसे ही लिख दो same, tan theta minus sec theta plus one plus one और tan theta minus sec theta, अभी ऐसे का ऐसे ही लिख दो। ऊपर वाले को मैंने क्या लिख दिया टेन स्क्वायर थीटा, मैंने सेक स्क्वायर थीटा को लिख दिया माइनस वन, और ये बचा कुछ ऐसे ही, ठीक है। अब नीचे वाली चीज़ ऐसे लिख दो बिल्कुल, इक्वल टू चलता आ रहा है यहाँ से tan theta minus sec theta. Video लंबी तो नहीं होगी ज़्यादा यार, क्वेश्चन ही लंबा ना दोस्तों, गलती मेरी क्या है इसमें बताओ। Tan theta minus sec theta, ठीक, इक्वल्स टू, अब इसे ऊपर वाले को खोल दो, माइनस कॉमन ले लीजिएगा इसमें से, ठीक है, माइनस कॉमन लेते ही माइनस आ जाएगा बाहर, तो ये हो जाएगा प्लस का, ये भी प्लस का टेन थीटा और ये भी माइनस का सेक थीटा, ठीक।
अब नीचे बताओ ज़रा, नीचे लिखा हुआ है पहले से ही tan theta minus sec theta plus one और tan theta minus sec theta. अब बिल्कुल ध्यान से देखो ये वाली चीज़, one plus tan theta, one plus tan theta minus sec theta, दोनों एक जैसी हैं, मारो कट, तो ऊपर बचा माइनस वन, नीचे बचा ये, ठीक है। अब नीचे से भी माइनस कॉमन ले लो, जब माइनस कॉमन लिया तो ये हो जाएगा माइनस का टेन थीटा और प्लस का सेक थीटा। माइनस कॉमन लेने पर अंदर वालों के साइन चेंज हो जाते हैं, बस इतना याद रखो। माइनस से माइनस कैंसिल, तो नीचे क्या बता सेक थीटा माइनस का टेन थीटा। कितना इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इजी है लेकिन लेंदी है, मैं ये नहीं कह सकता कि टफ क्वेश्चन है, नहीं भाई, क्वेश्चन तो इजी है बट लेंदी है, ठीक है। तो अगर समझ में आया हो तो दोस्तों लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर ज़रूर करो, और कमेंट तो मुझे चाहिए चाहिए, ठीक है, दोस्ती में।